Hello friends, welcome to channel Money Invest Talk. This is your friend Alamgir. और आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे एक स्टॉक के बारे में जो काफ़ी इंपॉर्टेंट डिस्कशन है, क्योंकि जब BREAKOUT फेल होता है उसी के बारे में मैं डिस्कस करूंगा। तो देखिए दोस्तों, डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक के ऊपर यहाँ पे वीडियो बनाया जाता है, तो आप इसको देख सकते हैं। डिफरेंट डिफरेंट टाइप का कैंडल स्टिक पैटर्न है, स्टॉक डिस्कशन है, live portfolio, Stock Scanner, volume के बारे में वीडियो है। तो एनीवे, किसी भी वीडियो का नीचे जाएंगे तो आपको एक लिंक मिल जाएगा, जिस लिंक में मेरा ये लाइव पोर्टफोलियो का लिंक आपको मिल जाएगा। ये मेरा लाइव पोर्टफोलियो का लिंक, इसके बारे में अगर आपको इंटरेस्ट है तो ये WhatsApp में आप जरूर कांटेक्ट कर सकते हो। तो दोस्तों, आज मैं जो कंपनी के बारे में डिस्कस करूंगा वो है रेस्पॉन्सिव इंडस्ट्रीज। देखिए, हम लोग अपना प्रॉफिट के बारे में तो हर कोई बात करते हैं, मैं भी करता हूँ, लेकिन लॉस के बारे में ज़्यादा बात नहीं करता, वो होना नहीं चाहिए, लेकिन आपको लॉस के बारे में समझना ज़रूरी है, तभी आप उसमें सीखेंगे। तो इसमें आपको दिख जाएगा कि कुछ कुछ स्टॉक में प्रॉफिट है, कुछ कुछ स्टॉक में लॉस है। और मैंने कुछ दिन पहले ये रेस्पॉन्सिव इंडस्ट्रीज़ में मैं Telegram Group में एक बोला था कि मैं इसमें एंटर कर रहा हूँ और इसमें BREAKOUT आ सकता है, लेकिन उसमें BREAKOUT नहीं आया। इनफैक्ट मैं खुद भी उसमें पोजीशन लिया था जिसमें मुझे लॉस हुआ, और उसको अगर आप देखेंगे तो उसका पीछे क्या कारण है वो आपको मैं समझाऊंगा। तो देखिए, इसका चार्ट में मैं चला जाऊंगा, तो देखिए इसको अगर देखेंगे तो this is very very good chart pattern, right. तो दोस्तों, रेस्पॉन्सिव इंडस्ट्रीज का चार्ट को अगर हम देखेंगे तो इसमें जो पैटर्न एक्चुअली हमें देखना चाहिए वो क्लियरली दिख रहा है। तो वो क्या है दोस्तों, वो है देखिए ये क्लियर अप ट्रेंड में है, काफ़ी अच्छा मोमेंटम है और विथ गुड वॉल्यूम ऊपर गया। तो स्टॉक का नेचर क्या होता है, इस तरह ऊपर जाने के बाद वो कूल ऑफ पीरियड में जाता है, वो इस तरह रिट्रेस करते रिट्रेस करने के बाद वो कंसोलिडेट करते, जो कि कंसोलिडेट कर रहा है। कंसोलिडेट के बाद वो अप साइड में जब ब्रेक करते हैं तो उसमें एक मोमेंटम यूजुअली आता है, राइट, यूजुअली आते हैं और इसमें भी आना चाहिए था। तो इसमें क्या हुआ दोस्तों, इसमें अगर देखेंगे कि जिस जगह पे इसमें मैंने बाय किया था वो जगह है, ये जो लाइन है इसका जो टॉप है, हमेशा मैं हाई BREAKOUT में बाय करता हूँ। ये हाई क्या है, 335। तो ये जो दोनों कैंडल को अगर देखेंगे, इसमें मैंने दो दिन बाय किया था। दो दिन में अगर पहला दिन देखेंगे तो इस कैंडल में बाय किया था और इस कैंडल में बाय करने के बाद वो स्टॉक चला नहीं तो मैंने निकाल गया। इसका अगर वॉल्यूम भी देखेंगे तो ठीक ठाक वॉल्यूम है। और बाद में क्या हुआ, ये कैंडल जो है वो शूटिंग स्टार कैंडल बन गया। शूटिंग स्टार के ऊपर मैंने थियोरेटिकल डिस्कशन करके एक वीडियो बनाया जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, उसको आप देख सकते हैं। उसके बाद क्या हुआ, पहला दिन चला नहीं, उसके ये दो दिन बाद मेरा एशियल हीट हो गया जो 310 में था, जो येलो लाइन आपको दिख रहा है। तो ये क्या था दोस्तों, ये एडिशनल पोजीशन था। इससे पहले भी मैंने पोजीशन लिया, हालांकि इसमें तीन बार पोजीशन लिया। जो पहला पोजीशन था उसका एसएल है 270। जो पहला पोजीशन का देखेंगे तो इसमें ये है जिसको मैं फिलहाल निकला, लेकिन दूसरा जो पोजीशन आया ये था ये वाला जो ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जून। उसके बाद जो थर्ड टाइम मैंने इसमें पोजीशन लिया वो है ये जगह।
थर्ड टाइम पोजीशन में अगर देखेंगे, जिस दिन मैंने टेलीग्राम में बताया कि इसमें BREAKOUT आ सकता है क्योंकि इसमें विद वेरी गुड वॉल्यूम में मूव कर रहा था। अगर ये कैंडल को अगर देखेंगे, जिस जगह में मैं 335 के ऊपर जब मैं बाय कर रहा हूँ तब ये कैंडल क्या था दोस्तों, ये कैंडल था स्ट्रॉन्ग बुलिश ग्रीन कैंडल और ये वॉल्यूम था with very good volume, strong, strong green bullish volume जब मैंने बाय कर रहा हूँ जिस टाइम पे। लेकिन जब जब मार्केट क्लोज होने का तरफ गया तो धीरे धीरे ये प्राइस धीरे धीरे नीचे आ गया। नीचे आके जब इधर क्लोज हो रहा था, मैं ऑन द सेम डे मैं भी आफ्टर फ्यू आवर्स 3-4 घंटे बाद इससे मैं निकाल गया। ओके, अब निकालने का पीछे क्या कारण है आपको दिख ही रहा है कि इसमें जो वॉल्यूम था उसको आप देख लीजिए। इस कैंडल में जो वॉल्यूम आया that is very good volume. उसके बाद जो उससे पहले जो कैंडल में मैंने एंटर किया था उसमें भी गुड वॉल्यूम, दोनों में BREAKOUT दिया था लेकिन BREAKOUT सक्सेसफुल नहीं हुआ। देखिए फर्स्ट BREAKOUT कैसे होता है, ऐसे ही होता है। कभी कभार BREAKOUT सक्सेसफुल नहीं होगा, उसके लिए आपको काफ़ी केयरफुल रहना पड़ेगा। और ये जब दोनों बार ये फेल हुआ उसके बाद देखिए मैंने पूरा का पूरा पोजीशन से निकल गया। इसीलिए आपको जो ये पोजीशन दिख रहा है इसमें एग्जिटेड दिखा रहा है। मैंने इसमें से एग्जिट क्यों किया, कारण एक ही है, जिसमें बार बार जब मार्केट बुलिश है, BREAKOUT फेल हो रहा है, कुछ तो कारण होगा ना। तो इसीलिए देखिए ये दोनों, दोनों बार फेल होने के लिए मैंने जो पहला पोजीशन था उससे भी निकल गया, क्योंकि उसका तो एसएल हिट किया नहीं, 270 में एसएल है। मे बी अगर यहाँ से आप अगर सोचेंगे कि ऐसा होके तो दोबारा घूम के जाता है, जाता है, कोई भी कौन स्टॉक क्या करेगा मुझे पता नहीं है, लेकिन वो दोबारा जाएगा तो मैं दोबारा एंटर करूँगा। ऐसा नहीं कि दो बार मुझे एसएल हिट हो गया मतलब थर्ड टाइम में एंट्री नहीं करूँगा, मैं दोबारा तीसरी बार चौथी बार कर सकता हूँ, तीन चार बार तक तो कर ही सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसीलिए इसमें एग्जिट किया गया है दोस्तों। और मैं उम्मीद करूंगा कि ये जो नॉलेज है आपको काम में आएगा कि ये जो शूटिंग स्टार हम देखते तो है, लेकिन चार्ट में देखना एक अलग टाइप का स्किल होता है। अदरवाइज ये consolidation, consolidation break, higher lows creation हर चीज़ हो रहा था, लेकिन स्टिल इसमें फेल हुआ। तो इस तरह भी आएगा, तब आपको थोड़ी बोल्ड डिसीजन लेना पड़ेगा, थोड़ी लॉस होगा, लेकिन आपको वो लॉस लेना पड़ेगा। This is part of business, part of market. ये स्टॉक ट्रेडिंग का एक पार्ट है, इसको आप अवॉइड नहीं कर सकते। अगर आप अवॉइड करते हो तो आपके लिए कहीं ना कहीं डिजास्टर तो वेट कर ही रहा है। तो देखिए ये ऐसा नहीं कि मैं ऐसा ही कर रहा हूँ, इस तरह ना निकालने का बहुत सारा एक्सपेरिमेंट करने के बाद मैंने जब देखा कि निकालना ही बेहतर है तो इसीलिए मैंने निकालता हूँ। अदरवाइज इसको होल्ड करके मैंने देखा इसमें आप टाइम लूज करेंगे, मनी लूज करेंगे, मोर मनी लूज करेंगे, जैसे कि आपका एक्सपेक्टेशन है उससे भी ज़्यादा। तो वो काम मैं तो पर्सनली करने के लिए रिकमेंड नहीं करूँगा, लेकिन आपको अगर इच्छा है तो करके देख लीजिए दोस्तों। तो ये नहीं है, मैं उम्मीद करूँगा जो ये कैंडल एंड वॉल्यूम का जो चार्ट के साथ एनालिसिस टेक्निक है इसके बारे में आपको थोड़ी अंदाज़ा आया होगा और आगे जाकर आप इस, इसको यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए थैंक यू, बाय बाय।